नमस्कार, Bihar24 sach se samna देख रहे सभी दर्शकों का अभिनंदन है। झंझारपुर प्रखंड पंचायत चुनाव का रिजल्ट आया हुआ है। कुछ ऐसे भी प्रत्याशी और मुखिया जीत कर आए हैं जो जिनमें काफ़ी जोश भरा हुआ है और काफ़ी उमंग के साथ, काफ़ी अभिलाषा के साथ पंचायत चुनाव में आए और जीत दर्ज की। इसी में एक पंचायत है रैयाम पूर्वी, झंझारपुर प्रखंड का रैयाम पूर्वी पंचायत चुनाव के दिनों से ही काफ़ी चर्चा में रहा था। यहाँ पर दो टर्म में मुखिया रहने वाले लालू प्रसाद यादव को कुल आठ लोग, सात लोग उनके अलावा पंचायत चुनाव में थे और कड़ी टक्कर दे रहे थे। इस चुनाव का रिजल्ट जब आया तो जीतने वाले 27 वर्ष के युवा भगवंत ठाकुर निकले, जो स्नातक हैं। इनके पिताजी भी इस पंचायत की राजनीति में इंटरेस्ट रखते थे। स्वर्गीय लालू ठाकुर उनका नाम था। दो बार मुखिया का चुनाव वो लड़ चुके हैं और संजोगवश उनको मुखिया का पद नहीं मिला। उनके इच्छा को उनके पुत्र भगवान ठाकुर ने इस बार पूरा किया है। मैं अपने चैनल के माध्यम से श्री भगवान ठाकुर जी का स्वागत करता हूँ।
प्रणाम।
आपकी उम्र महज सत्ताईस साल है और आप सफल व्यवसायी भी हैं, आपका अपना व्यवसाय भी चलता है। ये पहली जीत आपको कैसी लग रही है, पहले ये बताएं।
बहुत अच्छी लग रही है, बहुत खुश हूँ, काफ़ी खुश हूँ।
आपको पंचायत चुनाव में मुखिया से चुनाव लड़ने की यह आपकी पहली चुनाव है।
जी।
आपको क्या प्रेरणा मिली या क्या सोचकर आप पंचायत चुनाव में उतरे?
हम ये देखें कि जो मतलब मेरे पंचायत में एक अच्छा कैंडिडेट का आवश्यकता है, काफ़ी अच्छी जो हर काम को धरातल पे ला सके, घर घर तक हर योजना को पहुंचा सके। ये हम देखें जो मेरे पंचायत वासियों की एक अच्छी कैंडिडेट की आवश्यकता है। ये पाँच वर्षीय जो बीता इसमें देखें हम कोई भी काम ऐसा नहीं हुआ जो मतलब धरातल पे उतरा और कुछ भी काम नहीं हो सका, जिस कारण हम देखें कि नहीं सोचें, मुझे लगा ऐसा कि जो नहीं मुझे इसमें आना चाहिए। और सबसे पहली बात ये जो मेरे पिताजी भी दो बार लड़े हुए थे इलेक्शन, कारण बस वो हार गए और आज वो हम लोग के बीच नहीं हैं।
जी जी
तो मुझे ऐसा लगा जो उनका सपना था जो मैं मुखिया बन के अपने गांव को, पंचायत को विकास करूं, वो सपना पूरा करने के लिए हम मार्केट में आए थे।
जी।
इन्होंने स्पष्ट रूप से बताया कि पिताजी का सपना था कि पंचायत में मुखिया का पद लेकर पंचायत की एक बार निष्पक्ष भाव से सेवा करें। 178 मतों से इनकी जीत हुई है। छोटा पंचायत है, पूर्व का इतिहास बताता है कि यह जीत का अंतर काफ़ी है। मैं इनसे जानना चाहूँगा कि आपका सामना जिन जिन लोगों से था, क्या चुनाव कैंपेन के दौरान कभी ऐसा भी लगा कि चुनाव बहुत कठिन हो रहा है, बहुत धन बल का लोग उपयोग कर रहे हैं, ऐसे में हमारा जितना थोड़ा सा डगमगा रहा है, ऐसा भी कुछ महसूस हुआ?
कठिन तो था, जीतना तो काफ़ी कठिन था, मतलब काफ़ी लग रहा था ऐसा जो क्या होगा नहीं होगा, क्योंकि मेरा फर्स्ट चुनाव था और काफ़ी अनुभव उतना नहीं था मुझे पंचायत के बारे में, ये सब के बारे में काफ़ी अनुभव नहीं था, लेकिन खूब परिश्रम काफ़ी कर रहे थे।
जी जी, अनुभव नहीं था।
ऐसा मतलब आत्मविश्वास जागता था जो नहीं मैं इसमें सफल रहूँगा, काफ़ी आत्मविश्वास था मेरे पास जो मैं सफल रहूँगा और मेहनत किए और पूरे पंचायत वासियों ने मेरा साथ दिया और पूरे आशीर्वाद दिए, हर वर्ग के लोग मुझे साथ दिए और मैं उनका अभिनंदन करता हूँ हाथ जोड़ के जो मुझ पर वो विश्वास किया और मैं खड़ा रहूँगा उनके लिए, हमेशा चौबीस घंटा मैं उनके लिए खड़ा रहूँगा।
जी, बढ़िया बात बताया आपने। पंचायत में आपने पूरा कैंपेन किया, आपके पिताजी भी दो बार यहाँ चुनाव लड़े। पंचायत की भौगोलिक स्थिति और यहाँ के समस्याओं को आप बखूबी जानते होंगे। इस चुनाव में पाँच वर्षीय आने वाले आपके कार्यकाल में किन किन समस्याओं पर आपका फोकस रहेगा और किन किन समस्याओं को लेकर आपने चुनाव लड़ा?
सबसे पहले तो ये जितने भी योजना आएंगे वो मैं घर घर तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। कोई भी योजना हो, चाहे वो इंदिरा आवास हो, चाहे वो वृद्धा पेंशन हो, चाहे विकलांग पेंशन हो, चाहे सात निश्चय के साथ बहुत सारे काम आते रहते हैं, जो मैं यही चाहूँगा जो हर घर घर पहुँचे पूरे।
जी जी, आप सरकारी योजनाओं को हर द्वार तक पहुंचाने का संकल्प ले रहे हैं। आपकी पहली प्राथमिकता, काम शुरुआत करने में पहली प्राथमिकता पंचायत में किन समस्या पर है जहां पर आप पहला काम करेंगे?
सबसे पहली प्राथमिकता तो ये है मेरा, जो बहुत सारे गरीब व्यक्ति हैं जिन्हें आज तक राशन कार्ड नहीं मिल पाया है, जो लाभुक हैं उन्हें नहीं मिल पा रहा है, उस पर मैं फोकस डालूँगा और करना चाहूँगा जो उनको मिल सके, पूरे प्रयास करूँगा। और फिर देख रहा हूँ जो मेरे गांव में पंचायत भवन की बहुत आवश्यकता है, जिससे बहुत कठिनाइयाँ हो रहा है हो रही है। फिर देख रहे हैं जो एक हॉस्पिटल तो है लेकिन उसमें फिर ये डॉक्टर की व्यवस्था नहीं है, तो मैं आगे विधायक जी से भी अनुरोध करूँगा जो एक डॉक्टर की ज़रूरत है मेरे पंचायत में, जो कि बहुत ही लाभ मिलेगा हम लोग को।
जी। प्रखंड में रैयाम पूर्वी पंचायत सबसे पहले ओडीएफ बना था। ओडीएफ बनने के बाद आ, कुछ सात निश्चय योजनाओं की जो राशि मिली वो भी थोड़ा ज़्यादा मिली। यहाँ पर कई सड़कें ऐसी बनी जो चुनाव कैंपेन के दौरान का दौरान इस बात को फोकस किया जा रहा था कि नल जल योजनाओं की स्थिति कुछ जगह पर ठीक नहीं है और कुछ सड़कें जो सीमित समय में ही खराब हो गई, उन सड़कों और नल जल योजना पर पिछले कार्यकाल में किए गए स्थिति को आकलन करते हुए उसके दुरुस्त पर भी आपका पहला ध्यान रहना चाहिए, ये रहेगा?
जी, काफ़ी रहेगा। जैसे बहुत सारी सड़कें ऐसे हैं जो अधूरे पड़े हुए हैं, थोड़ा मतलब ढाल दिया गया है, फिर उसके बाद जो है सो वहाँ तक नहीं पहुँचा हुआ है।
जी जी। जी जी।
ऐसा बहुत सारे मतलब ऐसे सड़क बने हुए हैं जो काफ़ी गड्ढे हैं, जहाँ पे पानी रुकाव की संभावना हो जाए तो बरसात में काफ़ी दिक्कत होता है, चलने उलने में काफ़ी दिक्कत होता है। फिर कहीं पे ऐसे भी है जो नाली की आवश्यकता भी है, तो उसके लिए भी मेरा फोकस रहेगा जो वहाँ पे नाली की जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे नाली हो सके। तो ये सब हर काम की तरफ मेरा ध्यान रहेगा।
एक आम धारणा बनी हुई है कि पंचायत में इंदिरा आवास हो या फिर शौचालय हो, इन योजनाओं में गरीबों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। कुछ जगहों पर कथित तौर पर बिचौलियागिरी की भी बात सामने आती है। इस पंचायत में भी पूर्व में बीच बीच में इस प्रकार के बातें उठती रही थी। आप अपने कार्यकाल में इस भ्रष्टाचार के कीड़े को किस प्रकार रोकेंगे और जनता को क्या आश्वासन देते हैं?
सबसे पहले तो जब मैं जीत के निकला तो हर जगह जहाँ जहाँ पे घूमा हूँ, हर जगह एक ही वर्ड बोला हूँ, जो जब भी कोई काम हो तो मुझसे संपर्क करें डायरेक्ट, वो डायरेक्ट मुझे बोलें और मैं उनके घर पे जाऊँगा। जब वो बुलाएंगे तब मैं उनके लिए तत्पर रहूँगा, खड़ा रहूँगा और मेरे और उनके बीच कोई भी बिचौलिया नहीं रहना चाहिए। यदि बिचौलिया नहीं रहेगा तो काम भी साफ़ सुथरा हो पाएगा और जो लाभुक रहेंगे उन्हें पूर्ण लाभ मिल पाएगा। इस कारण हम खुद उनके लिए तत्पर हैं और मेरे और उनके बीच कोई भी बिचौलिया नहीं रहेगा।
सत्ताईस वर्षीय युवा मुखिया बने भगवंत ठाकुर स्पष्ट रूप से कहते हैं कि पंचायत में बिचौलियागिरी को समाप्त करेंगे, सीधा मतदाताओं के साथ और पंचायत वासियों के साथ इनका कनेक्शन होगा। स्पष्ट रूप से यह इन्होंने यह भी दावा किया है कि मैं 24 घंटा उनके लिए उपलब्ध रहूंगा, जिनको कोई भी समस्या है सीधा मुझसे संपर्क करें या फिर मैं उनसे संपर्क करूंगा।
ऐसे पंचायत में मुखिया बने भगवंत जी हमारे चैनल के माध्यम से अपनी पहली जीत पर कोई संदेश देना चाहते हो पंचायत वासियों को या जीत की बधाई देना चाहते हो तो अपने शब्दों में दें।
ये जीत मेरी नहीं है, ये जीत पूरी पंचायत वासियों की है, जो मुझे इस लायक समझा और मैं उनके लिए हमेशा खड़ा रहूँगा। जो मुझे ये विश्वास दे के वो अपना बहुमूल्य वोट मुझे दिए, प्रदान किए हैं, मैं उनके लिए सदा आभारी रहूँगा। जी।
रैयाम पूर्वी पंचायत के युवा मुखिया बने भगवंत कुमार ठाकुर जी से। भगवंत कुमार ठाकुर की उम्र महज सत्ताईस साल है। पहली बार ये चुनाव लड़े और धमाकेदार जीत दर्ज की, या यूँ कहें कि इस पंचायत में रिजल्ट अप्रत्याशित इनके लिए नहीं था, लेकिन इस पंचायत से बाहर वाले लोगों के लिए यह रिजल्ट भी अप्रत्याशित था, दिख रहा था। और ये अपनी जीत का श्रेय पूरे पंचायत वासियों को दे रहे हैं। इनका दावा है कि मैं पूर्ण रूपेण पारदर्शी व्यवस्था के तहत अपने पंचायत को पाँच साल विकास की उन ऊंचाइयों पर ले जाऊंगा जहां तक अब तक नहीं पहुंचा है। पिताजी का सपना पूरा किए हैं। इन्हें शुभकामनाओं के साथ Bihar24 टीम में शामिल संजय कर्ण, सरफराज सिद्दीकी के साथ मैं हूं कन्हैया ठाकुर। सभी को नमस्कार।